Hello friends, welcome to Mathematics channel. मैंने जो पिछले linear algebra की प्लेलिस्ट तैयार किया है, जहां पे मैंने अब तक डिस्कस किया है vector space, vector space की कुछ प्रॉपर्टी और सबस्पेस होता क्या है, मैं आज आप आपके साथ ले आया हूँ part four linearly dependence and linearly independence. अगर आपके पास कोई भी वेक्टर की सेट गिवन होगा वो linearly dependence और linearly Independence होगा या नहीं, आपको कैसे चेक करते हैं। सो फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि ये iit jam, gate, csir net और B.Sc में, B.Sc Honours की पेपर में दो से तीन नंबर पूछे जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और स्टूडेंट को कंफ्यूज रहता, रहता है कौन सा सेट linearly डिपेंडेंट और कौन सा सेट linearly इंडिपेंडेंट होगा। मैं आपको सिंपली वे में आपके साथ डिस्कशन करूंगा जब आपका टॉपिक बहुत ही इजी हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, पहले जानते हैं linearly Independence क्या होता है। सो फ्रेंड्स देखिए, a a finite set of vectors alpha one, alpha two, alpha three, alpha n. मैंने कुछ वेक्टर्स की set alpha one, alpha two member choose किया of a vector space V over a field F is said to be linearly dependent in V if there exist scalar C one, C two, C three dot dot C n belongs to F, not all zero such that. So friends, इसकी डेफिनेशन में बोला है कि अगर आपके पास कोई भी फाइनाइट सेट ऑफ वेक्टर्स, आपके पास कोई भी सेट फाइनाइट वेक्टर गिवन है और linearly डिपेंडेंट तब होगा जब field से कुछ scalar C one, C two, C three N scalar given होगा और C one alpha one, C two alpha two plus C three alpha three plus dot dot C n alpha n equal to zero होगा, जीरो होगा। यानी कि इसका linear combination सेट के साथ और scalar के साथ अगर आप linear combination ले लेते हैं वो जीरो हो जाए तो इसे linearly Independence तभी कहेंगे। सो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे एक बात है, यहाँ पे देखिए C one, C two, C three scalar not all zero होगा, यानी कि C one, C T, C two, C three सभी scalar जीरो नहीं होगा, एक या एक से ज्यादा scalar नॉन जीरो रहेगा लेकिन उसका linear combination जीरो हो जाएगा। अगर ऐसा हो जाता है तो उसे linearly Independence सेट कहा जाता है। सो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे देखिए लिनियरली, linear combination का मतलब क्या होता है। अगर कोई भी सेट, कोई भी scalar C one, C two, C three, C n field से लेते हैं और वी से alpha one, alpha two set लेते हैं, तो अगर उसका हम सम कर देते, सम करके वो जीरो आ जाता है तो उसे हम linear combination कहते हैं। सो फ्रेंड्स देखिए, आप linearly Independence की बात करते हैं। Linearly Independence और linearly इंडिपेंडेंस सेम चीज है। यहाँ पे सिर्फ होगा a finite set of vectors alpha one, alpha two, alpha three, alpha n of a vector space V over a field F Is said to be linearly independent in V if there exists scalar c1 c2 dot dot cn belongs to F for all scalar 0 such that। यहाँ पे देखिए linear dependence और linear independence में फर्क क्या है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे c1 alpha one c2 alpha two इस वेक्टर की linear combination जीरो होगा। यहाँ पे c1 c2 all member zero होनी चाहिए। और linear डिपेंडेंट में आपको c1 c2 c3 cn scalar सभी जीरो नहीं होनी चाहिए, कोई भी नॉन जीरो बच जाएगा और उसका linear combination जीरो हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है linear इंडिपेंडेंट में सब scalar को जीरो होना होगा। सो फ्रेंड्स, स्टूडेंट को बहुत ही कंफ्यूज होता है यहाँ पे कि linearly Independence में scalar की वैल्यू क्या होते हैं। आपको याद रखना होगा अगर linearly Dependence है तो C one C two C three not all zero, सबको जीरो नहीं होना चाहिए, सब जीरो नहीं होना चाहिए, कुछ और कुछ से ज्यादा बचेंगे जो इसको जीरो कर देगा। और linear इंडिपेंडेंट में आपको याद रखना होगा C one C two C three सारी scalar को जीरो होना होगा। अगर ऐसे कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए तो वो linear Independence हो जाएगा। मैं अब आपको दोनों प्रोसेस में बताऊंगा, कोई भी सेट आप चूज करते हैं तो उसका लिनियरली डिपेंडेंट और linearly इंडिपेंडेंट होता ही होता है या नहीं। सो फ्रेंड्स, पहला एग्जांपल लेते हैं। सो फ्रेंड्स, एग्जांपल वन देखिए। Examine the set of vectors v equal to v1 equal to 2 1 1, v2 equal to 1 2 2, v3 equal to 1 1 1 is linearly dependent और independent. इसको सॉल्व करने के लिए मैं determinant मेथड और रैंक मेथड करके आपको दिखाऊंगा, दोनों से आप कर सकते हैं ये linearly डिपेंडेंट होगा या नहीं। अगर इस इसे पहले इसका सॉल्यूशन जानते हैं, पहले आप लिखेंगे, यहाँ पे देखिए आपको सेट गिवन है। सो पहले आप C1, C2 और C3 कोई भी scalar field से चूज करते हैं। Let C1, C2, C3 belongs to F, then इसका linear combination देखिए C1 V1 plus C2 V2 plus C3 V3 equal to zero होनी चाहिए। सो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे देखिए V1 set given है, V2 set भी गिवन है, V3 set given है, तो आपको क्या करना होगा, इसे ऐसे लिखना होगा। तो यहाँ पे देखिए C1 V1 की वैल्यू आएगा two one one plus C two into V two की वैल्यू देखिए one comma two comma two plus C three देखिए, C3 देखिए, C3 और V3 देखिए, यहाँ पे आएगा one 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 equal to zero. So friend देखिए यहाँ पे linear combination में तीन सेट आ रहा है, यानी कि यहाँ पे भी तीन जीरो होगा। सो फ्रेंड्स देखिए, जब आप इसको सॉल्व करेंगे आपके पास, जब आप इसको सॉल्व करेंगे आपके पास तीन इक्वेशन आएगा, इसको कंपोनेंट वाइज ऐड करेंगे। सो फ्रेंड्स तो यहाँ पे आएगा, यहाँ पे देखिए two C one plus C two plus यहाँ पे आएगा देखिए C three equal to zero फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए C one plus two C two, यहाँ पे आएगा C one plus two C two plus यहाँ पे देखिए C three equal to zero. Friends यहाँ पे आएगा सी वन प्लस यहाँ पे आएगा टू सी टू प्लस यहाँ पे देखिए C three equal to zero. So friends देखिए ये एक होमोजीनियस सिस्टम है, ये एक होमोजीनियस सिस्टम है। अब जब आप इसको सॉल्व करेंगे यहाँ पे भी कर सकते हैं, तो मैं इसका, इसका कोएफिशिएंट का यानी कि C one C two C three की कोएफिशिएंट की Matrix मैं यहाँ पे लिखूंगा। सो फ्रेंड्स आप ऐसे करके, सो फ्रेंड्स प्रोसेस देखिए, आप linear combination के लिखने के बाद आपके पास जो इक्वेशन आएगा इसका Matrix, इसका कोएफिशिएंट Matrix आपको लिखना होगा। सो फ्रेंड्स देखिए इसका कोएफिशिएंट Matrix आएगा, यहाँ पे देखिए सी वन की कोएफिशिएंट टू है तो टू लिखेंगे, सी टू की कोएफिशिएंट तो वन, यहाँ पे वन होगा, और C three coefficient one. So friends देखिए सी वन की कोएफिशिएंट वन, सी टू की कोएफिशिएंट टू और सी थ्री की कोएफिशिएंट वन। सो फ्रेंड्स देखिए सी वन की कोएफिशिएंट वन, सी टू की है टू और सी थ्री की है वन। सो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जो Matrix निकाले निकाल आया है, सो फ्रेंड्स देखिए इसका जो कोएफिशिएंट Matrix निकाल आया है, जब आप इसका determinant निकालेंगे, अगर ये determinant की वैल्यू जीरो हो जाए तो यहाँ पे C one C two C three not odd equal to zero होगा, जीरो होगा। और अगर जीरो नॉन जीरो आ जाए तो ये linearly इंडिपेंडेंट हो जाएगा। सो फ्रेंड्स देखिए इसका determinant निकालते हैं। सो फ्रेंड्स इस Matrix का determinant होगा, Matrix की determinant को कैसे निकालते हैं मैंने शॉर्ट ट्रिक आपको दिखाया था। सो फ्रेंड्स इसका determinant निकालते हैं, मैंने इसको ए Matrix नाम दे दिया है। सो फ्रेंड इसका determinant मैं निकालूंगा। सो फ्रेंड्स मैं ऐसे लिख लेता हूं इसे। सो फ्रेंड्स देखिए इसका determinant, यहाँ पे वन लिखिए एलिमेंट, यहाँ पे वन लिखिए, यहाँ पे टू लिखिए, यहाँ पे वन लिखिए। सो फ्रेंड इसका determinant आएगा टू प्लस यहाँ पे आएगा फोर प्लस वन माइनस यहाँ पे आएगा one plus two plus four. So friends देखिए यहाँ पे आएगा सेवन माइनस सेवन जीरो। यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए यहाँ इसका determinant जीरो हो रहा है। सो फ्रेंड्स इसका शॉर्ट ट्रिक देखिए, अगर इसका कोएफिशिएंट Matrix की determinant जीरो हो जाएगा तो इसका ये सेट linearly डिपेंडेंट हो जाएगा। आपको याद रखना होगा अगर जीरो हो जाता है तो यहाँ पे देखिए C one C two C three की वैल्यू, सारे वैल्यू जीरो नहीं होगा। C one C two C three की वैल्यू जीरो नहीं होगा, या, यानी कि ये सेट linearly डिपेंडेंट हो जाएगा। अगर यहाँ पे determinant नॉन जीरो हो जाता तो यहाँ पे C one C two C three इसकी वैल्यू जीरो हो जाता और ये सेट linearly इंडिपेंडेंट हो जाता। सो फ्रेंड्स देखिए अब मैं इसका रैंक मेथड से आपको दिखाऊंगा ये linearly डिपेंडेंट और या इंडिपेंडेंट होता है। सो फ्रेंड्स आप रैंक मेथड देखिए, पिछले determinant मेथड में जो linear इक्वेशन आया है, इसका, इस Matrix का, इस कोए, इसका, इस C one C two C three coefficient matrix का अगर आप रैंक निकाल लेते हैं और वो Matrix के ऑर्डर ऑर्डर के बराबर हो जाता है तो ये सेट Linearly Independent हो जाएगा। यानी और अगर रैंक रैंक इस Matrix की रैंक से घट जाए यानी कि कम हो जाए या कम हो जाए तो ये सेट लिनियरली डिपेंडेंट सेट हो जाएगा। सो फ्रेंड्स इसका कोएफिशिएंट Matrix मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। यहाँ पे देखिए टू वन वन, यहाँ पे आएगा one two one two one और यहाँ पे आएगा one two one. So friends देखिए Matrix की रैंक कैसे निकालते हैं, मैं इस linear algebra की प्लेलिस्ट में और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा जहां से आप कैसे three cross three matrix, four cross four matrix की रैंक कैसे निकालते हैं मैंने आपको बताया था, वहां से आप जाके देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये एक थ्री क्रॉस थ्री की Matrix है, ये एक थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर की Matrix है, यानी कि इसका ऑर्डर थ्री है। अगर इसका रैंक, अगर इसका रैंक मैं इस, इसे Matrix ए नाम देता हूं, अगर rank of A equal to three आ जाए तो ये सेट Linearly Independent हो जाएगा। तीन से अगर कम हो जाए, इसका रैंक अगर तीन से कम हो जाए, इसका रैंक मैं आर ले लेता हूं, अगर ये तीन से कम हो जाए, इस रैंक अगर तीन से कम हो जाए तो ये सेट Linearly Dependent हो जाएगा। सो फ्रेंड्स देखिए, सो फ्रेंड्स देखिए इसका रैंक निकालते हैं। सो फ्रेंड्स रैंक निकालने के लिए पहले आपको क्या करना होगा, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, रो रो और रो को इंटरचेंज करता हूँ ताकि लीडिंग, लीडिंग रो में वन आ जाए। सो फ्रेंड्स देखिए मैं यहाँ पे करूंगा, ऑपरेशन लगाऊंगा आर टू वन, यानी कि टू रो को वन पे किया है। सो फ्रेंड्स यहाँ पे आएगा टू वन, यहाँ पे आएगा वन टू वन, यहाँ पे आएगा टू वन वन और यहाँ पे वन टू वन सेम रहेगा। सो फ्रेंड्स इसके बाद क्या करूंगा मैं, यहाँ पे ऑपरेशन लगाऊंगा R two minus two R one. So friends देखिए इसे कैसे चेंज करते हैं, तो ये आएगा वन टू वन। जब आप R two minus two R one लगाएंगे तो यहाँ पे आएगा टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए इसे, तो ये आएगा टू, यहाँ पे आएगा फोर, यहाँ पे आएगा टू, यानी टू से टू जब आप माइनस करेंगे तो जीरो आएगा, वन से फोर माइनस करेंगे तो ये आएगा माइनस थ्री, और जब आप वन से टू माइनस करेंगे तो ये आएगा माइनस वन, और यहाँ पे आएगा देखिए यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी ऑपरेशन लगिए लगाइए, यहाँ पे देखिए वन माइनस वन सीधा जीरो हो रहा है, यानी कि R three minus R one करेंगे तो ये आएगा जीरो, यहाँ पे आएगा जीरो और यहाँ पे आएगा जीरो। सो फ्रेंड्स देखिए इस Matrix को गौर से देखिए, इस Matrix में रैंक इसका टू आ गया क्योंकि आपको टू नॉन जीरो रो मिल रहा है। अगर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यहाँ पे दो भी जीरो हो गया, यहाँ पे जीरो हो गया, यहाँ पे भी जीरो हो गया, तो यानी कि इस Matrix का रैंक, इस rank of A non zero line he rank होगा। यहाँ पे देखिए दो नॉन जीरो लाइन है तो टू है, तो और मैंने रैंक ऑफ ए को आर माना था, यहाँ पे देखिए आर, यहाँ पे आर के वैल्यू टू आ गया, लेस देन थ्री, तीन से छोटा है, तीन से छोटा है, इसका रैंक तीन से छोटा है, यानी कि ये set linearly independent linearly dependent हो जाएगा। सो फ्रेंड्स आप एक linearly independent के ऊपर क्वेश्चन लेते हैं। प्रॉब्लम देखिए, प्रॉब्लम टू देखिए, so that the set S one two three two three one three one two is linearly independent. इसे ये linearly Independent होगा कैसे प्रूव करेंगे? सो फ्रेंड्स पहले आप लिखेंगे लेट we one को, we one vector को वन टू थ्री मान लीजिए और we to vector को टू थ्री वन और we three vector को थ्री वन टू मान लीजिए। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैं इसे और C one C two C three belongs to field की scalar ले scalar पिक कर लीजिए। सो फ्रेंड इसका linear combination जीरो होना चाहिए। सो फ्रेंड इसका linear combination जब लिखेंगे तो ये आएगा C one plus V one, C one V one plus C two V two plus C three V three equal to zero. So friends यहाँ पे आ जाएगा, जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा सी वन we one की वैल्यू लिख दीजिए one two three plus C two into V two की वैल्यू क्या है टू थ्री वन लिख दीजिए plus C three into V three की वैल्यू क्या है three one two. So friends इसके इसको आप linear linear combination में लिखिए, यहाँ पे तीन scalar है तो यहाँ पे भी तीन scalar और तीन वेक्टर हो तो यहाँ पे जीरो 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 होगा। सो फ्रेंड्स इसका आप इसके आप इक्वेशन में लिख लीजिए तो ये आएगा C one plus two C two plus यहाँ पे आएगा three C three equal to zero, यहाँ पे आएगा टू सी वन प्लस यहाँ पे देखिए थ्री सी टू प्लस यहाँ पे आएगा C three equal to zero. और एक इक्वेशन आएगा यहाँ पे देखिए थ्री सी वन प्लस यहाँ पे आएगा सी टू प्लस यहाँ पे आएगा two C three equal to zero. So friends मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में ये देखिए ये एक homogeneous system linear homogeneous linear equation है, तो इसे Matrix बना के इसका इस इस C one C two C three की कोएफिशिएंट Matrix लेके उसका determinant चेक करूंगा, उसका determinant अगर नॉन जीरो आ जाए तो ये linearly Independent हो गया। तो इसका Matrix ले लिखते हैं, इसका कोएफिशिएंट Matrix को मैं ये नाम दे देता हूँ, तो ये Matrix आएगा यहाँ पे देखिए वन, यहाँ पे आएगा टू, यहाँ पे आएगा थ्री, यहाँ पे आएगा टू, यहाँ पे आएगा थ्री, यहाँ पे आएगा वन, यहाँ पे आएगा थ्री, यहाँ पे आएगा वन, यहाँ पे आएगा टू। सो फ्रेंड्स इसका determinant निकालते हैं। सो इसका determinant आएगा, determinant of A equal to आएगा। सो फ्रेंड्स determinant निकालने का शॉर्ट ट्रिक मैंने आपको दिखा दिया है। तो ये आएगा थ्री, यहाँ पे आएगा टू, यहाँ पे आएगा वन, यहाँ पे आएगा थ्री। तो ऐसे मार्क कीजिए। तो ये आएगा सिक्स प्लस, यहाँ पे आएगा सिक्स प्लस सिक्स माइनस, यहाँ पे आएगा एट, यहाँ पे आएगा three into three nine into three twenty seven plus यहाँ पे आएगा वन। सो फ्रेंड्स आप इसको सॉल्व करेंगे, ये देखिए एटीन माइनस, यहाँ पे देखिए twenty seven plus one twenty eight, twenty, twenty eight plus eight thirty four, तो ये आएगा thirty four minus thirty four, तो ये आएगा माइनस सिक्सटीन जो जीरो के बराबर नहीं है। तो इस matrix determinant not equal to zero आ गया। So the set, so the set S, so the set S is linearly independent. ऐसे आप कोई भी वेक्टर की सेट को linear डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट होगा दिखा सकते हैं। फ्रेंड्स मैं आपके साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कशन करने वाला हूं जो iit jam, gate, csir net और B.Sc में पूछे जाते हैं, दो से तीन मार्क। सो फ्रेंड्स देखिए प्रॉब्लम को देखिए। The finite set of vectors v equal to v one one two one, v2 equal to k comma three comma one and v3 equal to two comma k zero is linearly dependent for what value of k। Question में बोला है कि k की किस वैल्यू पर ये finite set of vector linearly dependent हो जाएगा। आप जानते हैं linearly डिपेंडेंट मैंने आपको बताया था, अगर कोई भी linear combination में सेट लेके, कोई भी वेक्टर की linear combination लेके उसको जीरो के बराबर करके जो उसका Matrix बनता है उसका determinant अगर जीरो हो जाए तो ये सेट linearly डिपेंडेंट हो जाता है। सो फ्रेंड्स देखिए पहले इसका Matrix निकालूंगा। सो फ्रेंड्स आपके पास बहुत ही टाइम कम होगा, कम बहुत ही टाइम कम होगा और कम टाइम में आप इसे आसानी से सॉल्यूशन कर सकते हैं। मैं इसका शॉर्ट ट्रिक आपको आपके साथ डिस्कस करूंगा और इस क्वेश्चन को सॉल्यूशन करूंगा। ये iit jam, gate, iit jam में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, iit jam, gate, csir net में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो फ्रेंड्स देखिए पहले आपको क्या करना होगा, सेट को देखिए v one equal to one two one. So friends इस, इस सेट को आपको यहाँ पे Matrix की कॉलम में लिखना होगा ऐसे। सो फ्रेंड्स दूसरा सेट है के थ्री वन, यहाँ पे इसको भी कॉलम में लिखिए। आपको याद रखना होगा रो में नहीं लिखना है, सिर्फ कॉलम में लिखना है और Matrix बनाना है। सो फ्रेंड्स देखिए तीसरा सेट देखिए, तो ये आएगा टू के जीरो। सो फ्रेंड्स इसका जब इस Matrix का जब मैं determinant निकालूंगा उसके साथ जीरो जब पुट करूंगा तो अगर जीरो के की उस वैल्यू को बता देगा जो ये linear, सेट linearly डिपेंडेंट हो जाए। सो फ्रेंड्स इसका determinant निकालते हैं।
सो फ्रेंड्स इसका नाम देते थे ए और इसका इस सेट का determinant निकालते हैं। सो फ्रेंड्स determinant कैसे निकालते हैं निकालते हैं मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक बता दिया है, फिर से एक बार देख लीजिए। इस एलिमेंट को इधर लिखिए और इस एलिमेंट को इधर लिखिए और इस एलिमेंट को इधर लिखिए और इस एलिमेंट को इधर लिखिए, फिर ऐसे मार्क के मार्क करके कीजिए तो ये आ जाएगा two plus two four, four plus यहाँ पे आएगा देखिए zero into three into one zero plus यहाँ पे देखिए k into k into one, यहाँ पे आएगा के स्क्वायर, माइनस लिख दीजिए और यहाँ पे मार्क कीजिए और मार्क पे हर एक एलिमेंट को मल्टीप्लाई कीजिए तो ये आएगा जीरो, यहाँ पे देखिए आएगा three into two into one, यहाँ पे आएगा सिक्स और यहाँ पे आएगा के। सो फ्रेंड्स इसको सॉल्व करके जब जीरो रखेंगे तो ये वैल्यू बता देगा कि के की कौन सी वैल्यू पर ये लिनियरली डिपेंडेंट हो जाएगा। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा के स्क्वायर प्लस फोर माइनस यहाँ पे आएगा सिक्स और यहाँ पे आएगा minus k equal to zero. इसको आराम से आप सॉल्व कर सकते हैं। तो ये आ जाएगा के स्क्वायर माइनस, यहाँ पे देखिए माइनस सिक्स प्लस फोर, तो ये आएगा माइनस के और यहाँ पे आएगा माइनस टू। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा k square minus two k plus k minus two equal to zero, तो ये आएगा k into k minus two plus one into k minus two equal to zero, तो ये आएगा के इक्वल टू माइनस वन और ये आएगा के इक्वल टू जीरो। अगर आप इस के की वैल्यू माइनस वन और टू, माइनस वन और टू यहाँ पे पुट कर देते हैं तो ये वैल्यू जीरो हो जाता है। अगर Matrix की determinant जीरो हो जाता है तो ये सेट लिनियरली इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। तो आंसर लिख लीजिए, the value of k, the value of k, k is minus one and two. So friends मुझे लगता है आपको अच्छे से समझ में आया है। अगर आप कोई भी, मैं आपको पास कोई भी four set, four, four tuple set given है, उसका अगर उस Matrix का आप रैंक निकालते हैं, अगर उस रैंक, रैंक यानी कि आप एस्यूम कर लीजिए कोई भी फोर क्रॉस फोर Matrix आपको गिवन होगा, अगर कोई भी फोर क्रॉस फोर Matrix में उसकी रैंक फोर से कम आ जाए यानी कि वन टू थ्री आ जाए तो वो Matrix तो वो से लिनियरली डिपेंडेंट हो जाएगा। और कोई भी Matrix का, कोई भी फोर क्रॉस फोर Matrix का रैंक अगर फोर आ जाए तो वो Matrix लिनियरली इंडिपेंडेंट होगा। सो फ्रेंड्स इस चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you so much.